जय हिंद। आज मैं आप सबों को बीपीएससी के द्वारा शिक्षक भर्ती जो कि सात बारह दो हज़ार तेईस को एग्जाम आयोजित किया गया था, जो कि यह प्रश्न आपको प्रधानाध्यापक से संबंधित है। इस प्रश्न में टोटल आठ प्रश्न आपको मैथ का प्रश्न दिया गया है। यहाँ पे अभी हम सभी प्रश्नों के विस्तार पूर्वक हल करेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि बीपीएससी शिक्षक भर्ती से संबंधित जितने भी एग्जाम आयोजित किया गया है उन सभी प्रश्नों को अपने चैनल पर लेके आएंगे। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। का प्रश्न है, कर आठ हज़ार रुपया पर दो वर्ष चार महीने के लिए पंद्रह प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज जो वार्षिक रूप से संयोजित होता है होगा। देखिए जब यहाँ पे आपको दो वर्ष दिया हुआ, ये आपको मूलधन हो गया, ये समय दो वर्ष चार महीना हो गया, ये आपको रेट हो गया, दर हो गया। कि सिंपल जब दो वर्ष रहता है तो मिश्र धन यानी ए बराबर होता है P into one plus R बटे हंड्रेड पावर एन होता है। सिर्फ ये दो वर्ष होता है। यहाँ पे महीना दिया हुआ है, इसके लिए हम क्या करते हैं गुना into one plus P A, इसके बाद यहाँ पे क्या होगा आर इंटू एन बटे यहाँ पे हंड्रेड हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे जो हम किए हैं, यहाँ पे पी देखिए आपको दिया हुआ है, मूलधन दिया हुआ आठ हज़ार रुपया दिया हुआ है, इंटू वन प्लस रेट दिया हुआ पंद्रह, तो पंद्रह बटे एक सौ हो गया। फिर इसके बाद यहाँ पे गुना करेंगे, एन के मान यहाँ पे दो वर्ष दिया है, दो वर्ष यहाँ लिख लिए, वन प्लस आर का मान दिया है, रेट दिया है पंद्रह गुना एन का मान चार महीना है, तो चाहे चार महीना को वर्ष बनाना है तो बटा बारह करेंगे, आ इस सब के बटा एक सौ हो गया। अब इसको आपको हल करना है, यहाँ पे आठ हज़ार हो जाएगा। फिर इसको हल कीजिए, ये पाँच से कटेगा तीन बार में, ये पाँच से कटेगा यहाँ बीस बार। अब देखिए यहाँ पे इसको कटाइए चार से एक बार में, यहाँ ये बारह कटा तीन बार में, फिर ये तीन कटा एक बार में, ये पंद्रह कटेगा आपको पाँच बार में, पाँच कटा एक बार में, यह सौ कटेगा बीस बार में। अब इसको हल कीजिए, यानी एक प्लस तीन बटे बीस को हल कीजिएगा तो नीचे बीस होगा, ऊपर में आपको बीस तीन तेईस हो गया, यहाँ पे पावर टू है तो यह दो बार गुना हो गया तेईस बटे बीस, आप इस तरह से लिख लीजिए। अब देखिए यहाँ पे आप कीजिए एक प्लस एक बटे बीस है, इसको हल कीजिएगा, नीचे बीस हो गया, बीस एक इक्कीस हो गया ना हो गया। अब इसको हल कीजिए, यह तीन जीरो ये इसके नीचे है, तो यहाँ इस तीन जीरो ये यहाँ से कट गया, देखिए दो दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ इससे कट गया। अब देखिए ऊपर में आपको तेईस गुना तेईस गुना इक्कीस, आपको अमाउंट बराबर हो गया तेईस गुना तेईस गुना इक्कीस, यह आपको अमाउंट होगा जो कि आपको ग्यारह हज़ार एक सौ नौ के बराबर होता है। आपको यहाँ पे मूलधन आठ हज़ार रुपया दिया हुआ था, अब आठ हज़ार इसमें घटा लीजिए, अब इतना हो गया इकतीस सौ नौ रुपया, यही आपका ब्याज हो गया जो दो वर्ष चार महीने का ब्याज हो गया। इसका आंसर आपको ए हो जाएगा इकतीस का। बत्तीस नंबर प्रश्न में है, एक उम्मीदवार को मतदान में पैंतीस परसेंट वोट मिले और वह अपने प्रतिद्वंदी से बाईस सौ पचास वोटों से हार गया। यदि मतदान के लिए केवल दो उम्मीदवार हो तो कितने वोट पड़े। देखिए दो, दो मतदान, दो उम्मीदवार हैं जिसमें जी एक आदमी को पैंतीस परसेंट मिला है। देखिए टोटल यानी सौ वोट हम मान लेते हैं तो एक आदमी को आपको पैंतीस परसेंट मतलब सौ का पैंतीस परसेंट मतलब पैंतीस वोट मिला है। सौ का पैंतीस परसेंट एक आदमी को मिला है, दूसरे आदमी को कितना, सौ में से पैंतीस को घटाइएगा यह आपको पैंसठ, यानी दूसरे का कितना हुआ पैंसठ परसेंट, यानी सौ का सौ वोट में से पैंसठ परसेंट इसको मिला, यानी पैंसठ वोट इसको मिला है। देखिए ये पैंतीस वाला जो है पैंसठ से जो है ना आपको तीस वोट से हार रहा है। यदि तीस वोट इसको मिलता तो इसकी जीत, जीत जाता। इसी तीस वोट के बराबर दिया है बाईस सौ पचास दिया हुआ है। अब आपको एक वोट बराबर क्या होगा, इस तीस से इसमें करना है भागा। टोटल हम सौ वोट माने थे, सौ से इसको गुना कर दीजिए, सौ से गुना कीजिएगा तो यह इससे गया, ये तीन सौ पंद्रह सौ कितना हो गया पचहत्तर सौ वोट हो जाएगा। आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा बत्तीस का। तैंतीस नंबर सवाल में है, यदि किसी समानांतर श्रेणी के पहले चौदह पदों का योग दस सौ पचास है और इसका पहला पद दस है तो इस समानांतर श्रेणी का बीसवां पद होगा। देखिए समानांतर श्रेणी में योग जो दिया हुआ है एस एन बराबर योग बराबर होता है एन बटे two into two A plus N minus one into D होता है। यहाँ पे, यहाँ पे बीसवां पद बोला है, ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D होता है। देखिए ए एन हमको निकालना है, इसके लिए ए चाहिए, एन चाहिए, डी चाहिए। बीसवां पद बोला है तो एन का मान बीस हो गया, ए यहाँ प्रथम पद हो गया, हमको डी चाहिए तो डी हम इससे इस फार्मूला से निकाल लेते हैं, फिर इसमें आके रख देंगे, इसका मान निकल जाएगा। अब एस एन का मान आपको दस सौ पचास दिया हुआ है, दस सौ पचास लिख ली, एन का मान चौदह दिया हुआ है, चौदह बटे दो हो गया, इंटू टू ए का मान दस यानी प्रथम पद दिया हुआ प्लस एन का मान चौदह, चौदह माइनस एक और डी का नहीं दिया, डी हमको निकालना है। इसको हल कीजिएगा सात हो गया, सात इसके साथ में गुना है, इधर इधर आएगा तो भाग होगा, सात इसको भाग कीजिए, यह भाग कीजिएगा तो यह होगा आपको एक सौ पचास हो जाएगा। इधर आपको बीस हो गया प्लस यहाँ पे यह तेरह हो जाएगा, इसको हल कीजिएगा चौदह में से गया तो तेरह, तेरह डी हो गया, बीस इधर प्लस में इधर माइनस में होगा तो कितना होगा, यह माइनस आप बीस कीजिएगा तो यह आपको हो जाएगा एक सौ तीस हो गया, यहाँ पर तेरह डी है। अब देखिए तेरह डी को यहाँ डी निकालना है, अब देखिए एक सौ तीस बराबर हो गया तेरह डी हो गया, तेरह से इसमें भाग कीजिएगा तो यह आपको डी बराबर हो गया, डी का मान दस हो गया।
अब देखिए यहाँ पे बीसवां पद बोला है निकालने के लिए, ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D. तो यहाँ पे हमको ए एन यानी बीसवां पद निकालना, ए का मान हमको यहाँ पे दस दिया हुआ है प्लस एन यहाँ पे बीस है तो बीस माइनस एक हो गया। डी का मान अभी दस निकाले हैं, इसको हल कीजिएगा, ये दस हो गया या उन्नीस हो गया, उन्नीस गुना दस, इसको सबको हल कीजिएगा तो यहाँ पे हो गया दस प्लस एक सौ नब्बे बराबर ये हो गया दो सौ। तो बीसवां पद हमको कितना हो जाएगा, यह दो सौ हो जाएगा, आंसर नंबर सी हो जाएगा। तैंतीस नंबर सवाल में है, दस हज़ार मूल्य के गैजेट का मूल्य प्रति वर्ष दस परसेंट की दर से घट रहा है, कितने वर्षों में इसका मूल्य घटकर पैंसठ सौ इकसठ रुपया हो जाएगा। देखिए इसमें इसको इसका फार्मूला लगाएंगे, ए बराबर चक्रवृद्धि ब्याज में होता है ए बराबर P into one plus R बटे हंड्रेड पावर एन होता है। जब चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, प्रत्येक साल बढ़ता है, इसलिए यहाँ पे प्लस देते हैं, लेकिन इसके में क्या हो रहा है, प्रत्येक वर्ष घट रहा है, तो घट रहा है तो यहाँ प्लस की जगह पे हम क्या करेंगे, माइनस का यूज करेंगे और मेरा आंसर निकल जाएगा। और कैसे क्यों हुआ है इसको जानने के लिए हम दूसरा वीडियो बनाएंगे। देखिए यहाँ ए का मान यहाँ पे कितना दिया गया है, यहाँ पे अंतिम जो होता है पैंसठ सौ इकसठ होता है, तो यहाँ पैंसठ सौ इकसठ हो गया मेरा, पैंसठ सौ इकसठ हो गया मेरा ए हो गया। फिर यहाँ पे आपको दस हज़ार वर्तमान में दिया हुआ है, दस हज़ार वर्तमान में इंटू वन माइनस, यानी प्रत्येक वर्ष घट रहा है तो माइनस लगाएंगे। आर का मान कितना है, दस है, दस बटा एक सौ लिखेंगे पावर एन, यानी कितने वर्ष में ये नहीं जान रहे हैं। इसके साथ में ये गुना है, इधर क्या हो भाग हो जाएगा, पैंसठ सौ इकसठ बटा यहाँ पे दस हज़ार क्या हो जाएगा, भाग में हो गया। इसको हल करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, यह जीरो इससे कटेगा तो इसको हल करेंगे नीचे दस होगा ऊपर नौ हो जाएगा, पावर एन है। देखिए इसका, इसका बेस ये पावर एन जो है इसका बेस नौ बटा दस है। अब इसको नौ बटा दस कीजिएगा तो यह क्या होगा, यहाँ नीचे में देखिए दस है, इस सब में जीरो जीरो है, तो इसका मतलब यह एक दो तीन चार, यानी क्या होगा, नीचे चार हो गया, दस हो गया, ऊपर में यहाँ पे नौ रहा होगा, आप देख लीजिए नौ, इसको आप देखिए चार बार आया था, चार ऊपर हो गया। अब देखिए यहाँ पे बेस नौ बटा दस है, यहाँ नौ बटा दस है, तो बेस समान है तो यहाँ पावर को क्या करेंगे हम तुलना कर लेंगे, तो एन का मान हो जाएगा हमको चार हो जाएगा, जो कि इस सवाल का आंसर आपको सी हो जाएगा। पैंतीस नंबर सवाल में है, यदि दो पुरुष और तीन महिलाएं एक काम को आठ दिनों में तथा तीन पुरुष और दो महिलाएं सात दिनों में कर सकते हैं तो पांच पुरुष और चार महिलाएं एक साथ काम करके कितने दिनों में काम पूरा कर सकते हैं। देखिए इस तरह के सवाल को बनाने के लिए जो प्रथम तीन दो पुरुष और तीन महिला दिया है, दो पुरुष, पुरुष के लिए एम लिख लिए, मेल लिख लिए और तीन महिला के लिए ओमेन लिख लिए। अब इसको गुना करना है कितना दिन किया, आठ दिन, तो आठ से गुना करना है। फिर यहाँ पे तीन पुरुष और दो महिला, तो तीन मेल हो गया प्लस यहाँ पे दो ओमेन हो गया, इसको करता है यह सात दिनों में, सात से गुना करेंगे।
इससे क्या होगा, मेरा मेन और फीमेल महिला और पुरुष का जो काम करने की क्षमता है, ये देखते हैं कि एक पुरुष बराबर एक महिला, एक पुरुष बराबर कितना महिला होता है या एक महिला बराबर कितना पुरुष होता है, उसे काम करने की क्षमता देखते हैं। देखिए आठ से इसको गुना कीजिएगा तो ये आठ दूना सोलह एम हो गया, प्लस ये आठ दूना आठ ते कितना हो गया, चौबीस ओमेन हो गया, बराबर ये सात तिया कितना हो गया, इक्कीस एम हो गया, प्लस सात दूना चौदह यहाँ पे ओमेन हो गया। ओमेन को एक साइड रख लीजिए, मेन को एक साइड रख लीजिए। इसको इधर हम क्या करते हैं, इसको इधर रखते हैं तो सोलह इधर माइनस में हो जाएगा, तो यह कितना, ये पाँच आपको मेन हो जाएगा। इसको इधर घटाइएगा तो आपको चौदह हो गया ओमेन, तो यह हो कीजिएगा तो यहाँ पे दस ओमेन हो गया। अब देखिए यहाँ पे आपको दस ओमेन बराबर हो गया पाँच मेन हो गया। अब इसको छोटा कर लीजिए, पाँच से इधर पाँच से इधर भाग कर लीजिए, तो यहाँ क्या हो गया, दो ओमेन हो जाएगा या एक मेन हो जाएगा, भाग कीजिएगा तो। यानी इसका कहने का मतलब जहाँ पे आप काम कीजिए कहीं की करवाइएगा तो एक काम में आप एक मेन लगाइए या दो ओमेन लगाइए, दोनों बात बराबर है। तो हम इसका यूज करते हैं। देखिए प्रथम दो पुरुष और तीन महिला, तो दो मेन हो गया प्लस आपको तीन ओमेन हो गया। यह काम करता है आठ दिन में। और अंतिम में देखिए हमको पांच पुरुष और तीन महिला या चार महिला दिया हुआ, तो पांच पुरुष पांच मेन प्लस यहाँ पे चार ओमेन लगाया। कितना दिन में किया नहीं जानते हैं तो एक्स लगाते हैं। अब देखिए हमको एक मेन के बराबर दो ओमेन निकला है, तो दो मेन बराबर कितना हो गया, चार, यहाँ पे महिला हो जाएगा चार ओमेन, यहाँ पे चार ओमेन हो गया, यहाँ पे तीन है तो यहाँ गुना आठ। यहाँ पे एक मेन बराबर आपको दो निकला था, तो यहाँ पे है कितना, यहाँ पे पाँच है तो पाँच दूना दस ओमेन हो जाएगा प्लस ये चार ओमेन ये है यहाँ पे एक्स। अब इसको हल कीजिए, ये कितना चार तीन सात ओमेन हो गया गुना आठ हो जाएगा, इधर दस चार चौदह ओमेन गुना एक्स हो गया। हमको एक्स ये निकालना, एक्स इधर भाग, इसको इधर भाग कीजिएगा तो चौदह ओमेन से भाग कीजिएगा तो ओमेन ओमेन से कट गया, सात से कट गया, या ये दो बार में यह कटेगा चार बार में। इसका मतलब ये जो है ना पांच पुरुष और चार महिला जो काम करेगा यह चार दिन में आपको कर देगा, जो कि आंसर नंबर इसका बी में दिया हुआ पैंतीस का। इस नंबर सवाल में है, यदि एक समानांतर श्रेणी का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है तो उस समानांतर श्रेणी का सार्वंतर है। देखिए समानांतर श्रेणी में जो पद होता है ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D होता। सत्रहवां पद जो है ना इसके दसवें पद से सात अधिक है, ये सत्रहवां पद दसवां से अधिक है। देखिए हम दसवां पद कैसे लिखते हैं, ए दस बराबर होता है ए प्लस एन यानी एन का मान दस माइनस वन इंटू डी लिखते हैं, ये दसवां पद हो जाएगा। सत्रहवां पद क्या होगा, ए सत्रह बराबर हो गया ए प्लस एन माइनस यानी सत्रह माइनस एक हो गया इंटू डी हो जाएगा। देखिए ये सत्रहवां पद हो गया, सत्रहवां पद का मान यहाँ पे दिया गया, दसवां पद का मान ये दिया। दसवां पद जो है ना आपको सत्रहवां पद से ये यह सात यानी इससे ये सात अधिक है, इसमें हम सात जोड़ते हैं इसके ये बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करते हैं, यह हो गया ए प्लस सत्रह माइनस वन इंटू डी बराबर यहाँ पे ए प्लस ये कितना दसवां दस माइनस एक इंटू डी, ये ये इससे इससे ये छोटा है दस सात सात इसमें जोड़ दीजिए। अब ये ए प्लस हो गया सोलह डी हो गया इधर इधर ए प्लस ये आपको नौ डी प्लस सात हो गया। ये इधर प्लस में है, इधर भी प्लस में, दोनों बगल समान है तो कट जाएगा, या इसको इधर घटा इधर घटाइएगा प्लस में तो माइनस हो जाएगा, मैंने घट के जीरो हो जाएगा। नौ इधर प्लस में इधर कितना माइनस हो जाएगा, तो नौ इसमें से घटाइएगा ये आपको सात डी हो जाएगा। सात डी बराबर सात है, डी बराबर कितना हो गया सात को सात से भाग कीजिएगा यह आपको एक हो जाएगा। आंसर नंबर इसका आपको बी में दिया गया है। छत्तीस सैंतीस नंबर सवाल में है, दो ट्रेनों की गति के बीच का अनुपात सात अनुपात आठ है। यदि दूसरी ट्रेन चार घंटे में चार सौ किमी चलती है तो पहली ट्रेन की गति क्या हुआ। देखिए दो ट्रेन है, ट्रेन ए है ट्रेन बी है। ट्रेन ए का जो चाल का अनुपात है ये सात है, ये आठ है। अब देखिए ये यह जो है बी वाला ये चार घंटा में चार सौ किलोमीटर चलता है, तो यह इसका चाल कितना हो जाएगा चार सौ बटे चार, ये कीजिएगा तो यह आपको सौ किलोमीटर प्रति घंटा हो गया, इसका चाल हो गया। यहाँ पे अनुपात में दिया हुआ था तो सात आठ के अनुपात में दिया हुआ था, लेकिन इसका चाल जो होता है ये सौ किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी आठ यानी आठ के बराबर यह सौ है, यानी आठ के बराबर कितना दिया हुआ ये उसमें सौ किलोमीटर दिया है, तो एक बराबर कितना हो गया आठ से इसको भाग कर दीजिए। यहाँ सात यानी ए का मान पूछ रहा था, सात से गुना कीजिए तो ऊपर सात सौ नीचे आठ, इसको हल कीजिएगा तो यह होगा आपको सतासी दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। आंसर नंबर इसका बी हो गया सैंतीस का। तीस नंबर सवाल में है, वह सबसे बड़ी संख्या जिसे सोलह सौ सत्तावन और दो हज़ार सैंतीस से भाग देने पर क्रमशः छः और पाँच शेष बचते हैं वह संख्या। जब बड़ी से बड़ी बोलता है तो एच सी एफ निकालते हैं, तो ये सोलह सौ सत्तावन में आपको छः घटा लीजिए और यहाँ पे दो हज़ार सैंतीस में क्या कीजिए पाँच घटा लीजिए। इसमें जो आप घटाइएगा तो यह सोलह सौ आपको इक्यावन हो जाएगा, इसको घटाइएगा तो यह दो हज़ार बत्तीस हो जाएगा। सोलह सौ इक्यावन और दो हज़ार बत्तीस का आप एच सी एफ निकाल दीजिए, बड़ी से बड़ी संख्या हो जाएगा, जो कि इसमें भाग कीजिएगा छः से शेष बचेगा, इसमें भाग कीजिएगा तो आठ, यहाँ पे पाँच शेष बचेगा। एच सी एफ आप निकालने के लिए जानते हैं तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपको एक सौ सत्ताईस हो जाएगा। यहाँ पे।